आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, इस क्वेश्चन में हमें क्या दिया गया है? हमें दो Functions दिए गए हैं, एफ एंड g। एफ क्या डिफाइन कर रहा है? एफ हमें ए से बी तक डिफाइन किया गया है और g हमें बी से सी तक डिफाइन किया गया है और दोनों हमें क्या दिए हैं? bijective function. bijective function का क्या मतलब होता है? बाइजेक्टिव मतलब one one and onto function, है ना। तो मतलब एफ एंड g कौन से फंक्शन है? bijective function. तो हमें बताना है कि अगर हम g ऑफ एफ एक्स का इन्वर्स करें तो हमारे पास कौन सी ऑप्शन सही ऑप्शन होगी। फर्स्ट ऑप्शन क्या कह रही है कि वो जो g ऑफ एफ का इन्वर्स है वो किसके बराबर है? F of inverse of g of inverse के। और दूसरा क्या कह रहा है? एफ ऑफ जी के। और तीसरा ऑप्शन क्या कह रहा है? G inverse of F F inverse के। और चौथा ऑप्शन कह रहा है जी ऑफ एफ के। ठीक है, तो अब इस क्वेश्चन को करते हैं। पहले सबसे पहले एफ क्या है हमारे पास? एफ एक bijective function है। ठीक है, तो मतलब क्या है कि अगर bijective function है तो कार्डिनलिटी ऑफ ए जो हमारा सेट है उसकी किसके बराबर आएगी? बी के बराबर आएगी, है ना। कार्डिनलिटी मतलब क्या होता है? Number of elements in A. ठीक है, तो number of elements in A is equal to number of elements in B. और सिमिलरली हमें बी के भी क्या दे रखे हैं, बी जी भी हमें क्या दे रखा है? bijective function दे रखा है, which means cardinality of B is equal to cardinality of C. ठीक है, तो which implies cardinality of A is equal to C. ठीक है, तो अब देखिए कि अगर हमें जी ऑफ एफ चाहिए, जी ऑफ एफ का मतलब क्या होता है हमारे पास? जी ऑफ एफ एक्स मतलब क्या है इसमें कि जो फंक्शन हमारा एफ एक्स है वो कहाँ से कहाँ तक जा रहा है? जी से बी तक जा रहा है। ठीक है, उसके बाद हमने इस पे जी लगा दिया तो जी से हमारे पास कहाँ गया? बी से सी तक गया। तो जो बी से सी तक गया, अल्टीमेटली जो हमारा जी ऑफ एफ है वो डिफाइन क्या हो रहा है? G of F from A to C. ठीक है, ये हमारा फंक्शन यहाँ से यहाँ तक डिफाइन हो रहा है। अब देखिए अगर हमारे पास f and g both are bijective तो इसका मतलब क्या है कि हमारे पास जी ऑफ एफ भी बाइजेक्टिव होगा। तो अगर वो bijective function है तो उसका इन्वर्स भी पक्का वो करेगा, एग्जिस्ट करेगा। ठीक है, तो इसका अब हमें इन्वर्स फाइंड आउट करना है। ठीक है, तो सबसे पहले ज़रूरी होता है कि हमें चेक करना है कि जो हमें फंक्शन, जिस फंक्शन का हमें इन्वर्स निकालने को दिया गया है कि उसका इन्वर्स एग्जिस्ट भी करता है या नहीं करता है। ठीक है, तो यहाँ पे हमें पता चल गया कि इसका इन्वर्स है जो वो एग्जिस्ट करता है, है ना। अब देखिए जी ऑफ एफ कहाँ से कहाँ तक लाई कर रहा है? ए से सी तक, तो पक्का जो जी ऑफ एफ इन्वर्स होगा वो कहाँ से कहाँ तक होगा? सी से लेके ए तक होगा, है ना। तो हमें ऐसा फंक्शन देखना है, बाइजेक्ट, ऐसा bijective function देखना है जो सी से ए तक डिफाइन हो। तो ठीक है, उसके लिए हम सबसे पहली ऑप्शन चेक करते हैं। ऑप्शन वन क्या कह रही है कि F of inverse G f of inverse g inverse, ठीक है। अगर f of inverse f of inverse कहाँ से कहाँ डिफाइन होगा, एफ ऑफ इनवर्स कहाँ से कहाँ डिफाइन होगा, बी से लेके ए तक डिफाइन होगा। और जी ऑफ इनवर्स कहाँ से कहाँ तक डिफाइन होगा, सी से लेके बी तक डिफाइन होगा। तो यहाँ पे देखें अगर जी इनवर्स, तो पहले हम क्या कर रहे हैं, सी से कहाँ जा रहे हैं, बी तक जा रहे हैं, ठीक है। फिर वहां पे एफ इनवर्स लगा दिया, फिर वहां पे कहाँ पे के बी से लेके ए तो ए तक गए। अल्टीमेटली यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, सी से लेके ए तक जा रहे हैं। तो ये हमारा ऑप्शन क्या हो गया, करेक्ट ऑप्शन हो गया, क्योंकि यहाँ पे भी हम सी से ए तक जा रहे हैं और यहाँ पे भी हम सी से ए तक जा रहे हैं। तो ये ऑप्शन तो हमारा सही ऑप्शन है। वैसे हमारा आंसर आ चुका है, लेकिन हम चेक करते हैं कि इनमें क्या प्रॉब्लम है। अगर हम एफ ऑफ जी देखें, एफ ऑफ जी का क्या मतलब है, एफ ऑफ जी एक्स। अब इसमें देखिए कि जी कहाँ से कहाँ जा रहा है, बी से सी तक, ठीक है। लेकिन एफ को कहाँ से कहाँ जाना है, ए से बी तक जाना है। यहाँ पे तो ये तो फंक्शन ही डिफाइन नहीं है, F O F of g को तो हम डिफाइन डिफाइन ही नहीं कर सकते, क्योंकि उसके बाद हमारे पास सी सी यहाँ पे हमारे पास डोमेन में नहीं है फंक्शन के। तो ये तो ऑप्शन बिल्कुल ही करेक्ट इनकरेक्ट ऑप्शन हो गया। अब जो ऑप्शन थर्ड है वो क्या कह रही है, g inverse of f inverse x, ठीक है। अब सबसे पहले एफ इनवर्स कहाँ से कहाँ तक जा रहा है, बी से लेके ए तक, और जी इनवर्स कहाँ से कहाँ जा रहा है, जी सी से बी तक। लेकिन यहाँ तो क्या है, ए है, तो ये भी फंक्शन हमारा डिफाइन नहीं है, तो ये फंक्शन भी, ये ऑप्शन भी हमारी क्या हो जाएगी, इनकरेक्ट ऑप्शन हो जाएगी। और जी ऑफ एफ देखते हैं तो जी ऑफ एफ को कैसे लिखते हैं, जी ऑफ एफ एक्स, ठीक है। इसमें क्या है, जो एफ एफ कहाँ से कहाँ तक है, ए से बी तक, ठीक है, और जी कहाँ से कहाँ तक है, बी से सी तक। तो ये ये फंक्शन कहाँ से डिफाइन हुआ, ए से सी तक, ठीक है। लेकिन हमें क्या चाहिए था, हमें तो सी से ए तक चाहिए, तो तो ये फंक्शन ऑप्शन भी हमारा इनकरेक्ट ऑप्शन हो गया। तो कौन सा ऑप्शन हमारे पास सही ऑप्शन है, option first. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।